हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS हिंदी में। मेरा नाम है Atul Jain. तो भाई, भारत की शायद सबसे ज्यादा चर्चित एडटेक कंपनी जो है byjus, उसके ऊपर जो संकट के बादल छाए हुए हैं पिछले काफी समय से, जिसमें उसको थोड़ी सी राहत जो है national company law appellate tribunal ने पिछले दिनों दी थी, वो संकट के बादल एक बार दोबारा से छा गए हैं, क्योंकि एनक्लैट का जो ये डिसीजन था, national company appellate company law appellate tribunal का ये जो निर्णय था, इसको सुप्रीम कोर्ट ने आज बदल दिया है। क्या हुआ था, ये पूरा मामला क्या है, किस तरह से byjus ने बीसीसीआई भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के साथ एक समझौता कर लिया था और अपने ऊपर चल रहे दिवालियेपन के मामलों से वो बाहर निकल गई थी, और किस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एनक्लैट का ये जो निर्णय है ये तकनीकी तौर पे गलत है। क्या आधार है, ये पूरा मामला क्या है, थोड़ा सा टेक्निकल है, मैं समझा दूंगा, चिंता मत कीजिएगा। अगले पांच मिनट में आपको पूरा मामला समझ में आ जाएगा। लेकिन उसके पहले आपको मैं बता दूं कि भैया अगर आप UPSC की तैयारी कैसे करनी है, कौन सी किताबों से पढ़ना है, इस बात को लेकर चिंतित है तो चिंता भूल जाइए। हमारी 18 किताबों का सेट जो है आपको चार हजार दो सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा। ठीक है, इसके अलावा आपको कोई भी किताब खरीदनी नहीं पड़ेगी, ये बात एकदम क्लियर है। तो भाई ये 18 किताबें हैं, ये ले लोगे तो आप AJLIVE कोड लगा के बयालीस सौ निन्यानवे का मिल जाएगा। कोई और किताब मत खरीदो, सब कुछ इनमें है, सबसे ज्यादा अपडेटेड किताबें हैं। और अगर आप एनसीईआरटी को लेकर चिंतित हैं कि यार एनसीईआरटी पढ़ते तो हैं लेकिन बच्चों वाली किताबें हैं, समझ में नहीं आता कि कौन सी चीज UPSC के लिए काम की है और कौन सी चीज UPSC के लिए काम की नहीं है, तो भाई आपके लिए यह बहुत जरूरी है कि ये पांच किताबें जो हैं हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और science and technology की, इनका हमने कंपाइलेशन बनाया है। जो भी चीजें UPSC के लिए जरूरी है वो सारी इनमें डाल दी है, आप इनसे जुड़ सकते हैं और आप जो है AJLIVE कोड लगा के मात्र बारह सौ रुपए में इसको प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो आज ही ये किताबें ले लीजिए और अपनी तैयारी को एक सही सुदृढ़ आकार प्रदान कीजिए। और सबसे बड़ी बात, ये किताबों का कंफ्यूजन अपने दिमाग से निकालिए। मैं फिर से एक बार दोहरा दूं, हर बार बोलता हूं, किताबें खरीदते हुए भगवान के लिए अपना पता ठीक डालिएगा। हर महीने कम से कम चार पांच केस इस तरह के हो रहे हैं जहां पर विद्यार्थी जो है वो अपना पिन कोड गलत डाल रहा है, अपने पते को आधा अधूरा भर रहा है। आधा अधूरा पता भरेंगे, किताबें आपके घर तक नहीं पहुंच पाएंगी। मैं आपको पहले ही स्पष्ट बता रहा हूं। ऑर्डर करने के पहले वो आपसे एड्रेस भरवाएगा, ऐप जो है हमारी उस पर जो आप एड्रेस भरेंगे उसी एड्रेस पे किताबें जाएंगी। तो कृपया ढंग से भरिए, सावधानी पूर्वक भरिए, पिन कोड जरूर डालिए। ठीक है, चलिए, तो हुआ क्या था, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि एक समय पर byjus जो है ये भारत की सबसे ज्यादा वैल्यूड एडटेक कंपनी थी।
एक समय पर इसका वैल्यूएशन जो था तकरीबन 22 बिलियन डॉलर तक पहुंच गया था। मैं हाँ, ये एक तकनीकी आवश्यकता है तो आपको बता दूं कि भाई UPSC की तैयारी के मामले में बायजू जो है वो हमारा प्रतिद्वंदी है, StudyIQ IAS का प्रतिद्वंदी है। तो इसीलिए मैं बायजू के उत्पाद, उसके प्रोडक्ट, उसका वो कैसा पढ़ाते हैं कैसा नहीं पढ़ाते, इन चीजों पर कोई टिप्पणी नहीं करूंगा। हमारी जो ये क्लास है केवल बायजू के आर्थिक संकट तक ही सीमित रहेगी, क्योंकि एक डिसेंसी ये कहती है कि अपने कॉम्पिटिटर के बारे में हम कोई टिप्पणी ना करें, तो मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा। केवल एक कंपनी के तौर पे बायजू का जो आर्थिक संकट है, कानून जिस तरह से लागू हो रहा है उस पर, केवल उसके बारे में हम बात करेंगे। यह मैं पहले ही स्पष्ट कर दूं ताकि किसी के दिमाग में कोई कंफ्यूजन ना रहे। ठीक है, तो हुआ क्या था, byjus जो ये कंपनी है ये इसका एक समय पर वैल्यूएशन 22 बिलियन डॉलर था। हम सबने देखा कि भाई भारतीय क्रिकेट टीम का जर्सी पे byjus लिखा होता था, आ, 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 ये आपका लियोनेल मेसी फुटबॉल का मेरे ख्याल से दुनिया के सबसे बड़े स्टार लियोनेल मेसी बायजू के स्पॉन्सर हो गए थे, बायजू उनको स्पॉन्सर कर रहा था, फुटबॉल वर्ल्ड कप को स्पॉन्सर कर रहा था, शाहरुख खान भारत में इनका विज्ञापन करते थे। तो मतलब आप सोच सकते हैं किस तरह की कंपनी ये बन गई थी। उसके बाद से जब इसमें गिरावट शुरू हुई, जब इसमें संकट आना शुरू हुआ तो हमने देखा, और पिछले दिनों बायजू के जो संस्थापक हैं बायजू रविंद्रन, उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में इस बात को मान लिया, इस बात को उन्होंने कह दिया कि बायजू का करंट वैल्यूएशन शून्य है। बहुत सारे निवेशक ऐसे हैं जिन्होंने अपने निवेश को, भाई निवेशक निवेश करते हैं फिर उसकी वैल्यू कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं, तो कई सारे निवेशकों ने बायजू में जो निवेश था उसकी वैल्यू को शून्य मान लिया है कि बायजू में जो पैसा लगा वो सारा का सारा अब डूब चुका है, अब उसमें कुछ भी वापस नहीं आना है। ठीक है, तो हुआ क्या, तो अब ऐसे मामलों में क्या हुआ, बायजू ने जब भारतीय क्रिकेट टीम को स्पॉन्सर किया था, हम सभी को याद है ना, भारतीय क्रिकेट टीम के जर्सी पर byjus लिखा होता था, जो भारतीय क्रिकेट टीम को इन्होंने स्पॉन्सर किया उस समय कुछ 158.9 करोड़ रुपए जो है वो पेंडिंग रह गए। भाई बीसीसीआई को इन्होंने कुछ पेमेंट कर दिया, सारा पेमेंट एक साथ तो होता नहीं है, धीरे धीरे होता रहता है, तो बीसीसीआई को byjus पेमेंट करता जा रहा था, लेकिन 158.9 करोड़ रुपए का पेमेंट जो है वो अभी पेंडिंग था, अभी बकाया था, और तब जाके बायजू में आर्थिक संकट शुरू हो गए। तो बायजू जो है वो इस पेमेंट को नहीं कर पाया, और बीसीसीआई की शिकायत पर क्या हुआ, बायजू पर, क्योंकि ये पेमेंट नहीं कर पा रहा था, तो बायजू पर क्या हुआ, दिवालियेपन की प्रक्रिया प्रारंभ हुई। बायजू पर दिवालियेपन की प्रक्रिया प्रारंभ हुई कि आप जो है दिवालिया हो चुके हैं, आप अपने ऋण, अपनी देनदारी चुका नहीं पा रहे हैं, और उसके लिए दिवालियेपन की प्रक्रिया प्रारंभ हुई।
अब देखिए दिवालियेपन की प्रक्रिया क्या होती है बेटा भारत में, जब वो शुरू होती है तो कंपनी का नियंत्रण जो है वो कंपनी के जो अभी वर्तमान मैनेजर होते हैं, अध्यक्ष होते हैं, फाउंडर होते हैं, उनसे ले लिया जाता है और किसी स्वतंत्र व्यक्ति को दे दिया जाता है। ठीक है, एक आपका इंसॉल्वेंसी ऑफिसर बनाया जाता है जिसके हाथ में कंपनी का नियंत्रण दिया जाता है ताकि वो देखे कि क्या कंपनी कुछ पैसे कमा के अपना ऋण चुका सकती है या फिर नहीं चुका सकती। तो कंपनी का नियंत्रण जो है वो फाउंडर के हाथ से निकल जाता है। अब बायजू रविंद्रन साहब कंपनी का नियंत्रण खोना नहीं चाहते थे, तो उन्होंने क्या किया, बीसीसीआई के साथ एक डील कर ली और उन्होंने क्या किया, बीसीसीआई को ये एक सौ अट्ठावन दशमलव नौ करोड़ रुपए चुका दिए। उन्होंने क्या कहा, भाई एक सौ अट्ठावन दशमलव नौ करोड़ रुपए की देनदारी थी, ये इन्होंने बीसीसीआई को दे दिए। अब इसको लेकर क्या हुआ, अब लेकिन बायजू पर तो और भी लोगों का ऋण था, कंपनी में तो और भी लोगों ने पैसे लगाए थे। तो एक अमेरिकी निवेशक था जिसका नाम था ग्लास ट्रस्ट। एक अमेरिकी एक इन्वेस्टर था, निवेशक था, जिसका नाम था ग्लास ट्रस्ट। तो इस ग्लास ट्रस्ट ने इस मामले की शिकायत जो है भारत के सुप्रीम कोर्ट से की। इसने कहा कि यार एक बात बताइए, मतलब लॉजिकली सोचिए यार कि आपने अपने एक दोस्त को पैसे उधार दिए थे और एक अन्य व्यक्ति ने भी पैसे उधार दिए थे। आपका दोस्त दूसरे व्यक्ति को तो पैसे चुका रहा है, आपको नहीं दे रहा, आपको बुरा लगेगा कि नहीं लगेगा? यही बात एकदम बायजू के साथ है। ग्लास ट्रस्ट ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि भैया ये क्या सेटलमेंट चल रहा है, और अगर बायजू पैसे दे रहा है तो हमको भी मिलने चाहिए भाई, हमारा भी तो तकरीबन एक बिलियन डॉलर की देनदारी है। ग्लास ट्रस्ट ने कहा कि हमको भी बायजू को करीब एक बिलियन डॉलर देने हैं, हमारे भी बायजू पे बकाया है एक बिलियन डॉलर। एक बिलियन डॉलर तो करीब साढ़े आठ हजार करोड़ रुपए हो गए, और ये बीसीसीआई को एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए दिए जा रहा है, हमको कुछ नहीं दे रहा यार, हमारे को देने के नाम पे कह रहे हैं हमारे पास पैसे ही नहीं है, ये क्या तरीका है? तो इन्होंने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट से इस बात की शिकायत की, सुप्रीम कोर्ट में इस बात की अपील की। सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को सुना और सुप्रीम कोर्ट ने अब यह निर्णय दिया है कि यहां पर यह जो आपका ग्लास ट्रस्ट है इसकी अपील एकदम सही है। एक बार अगर दिवालियेपन की प्रक्रिया शुरू हो गई, अगर एक बार दिवालियापन जो है उसकी प्रक्रिया शुरू हो गई, तो आप ऐसे किसी एक निवेशक के साथ अपना ऋण सेटल नहीं कर सकते। उसके बाद क्या होता है, एक ऋणदाताओं की समिति बनती है, कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स बनती है। जो भी आपको चुकाना है वो आप उसको चुकाएंगे। एक ऋणदाताओं की समिति बनती है और फिर इंसॉल्वेंसी की प्रक्रिया के आधार पर तय किया जाता है कि जो पैसा आया है वो किस अनुपात में बटेगा और किस किस को बटेगा।
कंपनी ऐसे खुद से तय नहीं कर सकती कि हम जो है सिर्फ एक निवेशक को पैसा दे देते हैं, बाकी को नहीं देंगे। यह कंपनी खुद से तय नहीं कर सकती, यह बात सुप्रीम कोर्ट ने कही। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चूंकि एक बार दिवालियेपन की प्रक्रिया प्रारंभ हो गई है तो अब बायजू को जो भी पैसा चुकाना है वो उसे ऋणदाताओं की समिति को देना पड़ेगा, ना कि वो पैसा बीसीसीआई को दे सकता है। याद रखिएगा, बीसीसीआई ने यह कहा था कि यह पैसा हमको बायजू कंपनी ने नहीं दिया, बायजू रविंद्रन के जो भाई हैं रिजू रविंद्रन, उन्होंने अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी में से यह पैसा हमको दिया है, निजी संपत्ति में से यह पैसा दिया है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस फर्क को भी मानने से इनकार कर दिया और सुप्रीम कोर्ट ने बीसीसीआई को आदेश दिया कि यह जो भी पैसा आपको बायजू ने दिया है, यह पैसा आप ऋणदाताओं की समिति के पास जमा करें और दिवालियेपन की प्रक्रिया के तहत ही इसका बंटवारा होगा, दिवालियेपन की प्रक्रिया से अलग इसका बंटवारा उचित नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने national company law appellate tribunal जो है उसको फटकार भी लगाई एनक्लैट को और कहा कि इस मामले में आपने अपना दिमाग नहीं लगाया, आपने कानूनों का ठीक से पालन नहीं किया। एक बार अगर दिवालियापन शुरू हो चुका है तो फिर आपको जो है आपको ये आपको दिवालियेपन की प्रक्रिया को ही फॉलो करना पड़ेगा। इस तरह से आपने क्या किया भाई, बीसीसीआई के कहने पर दिवालियापन शुरू हुआ था, बायजू ने बीसीसीआई को पैसा चुका दिया तो आपने दिवालियेपन की प्रक्रिया रोक दी। यह कानून सम्मत नहीं है, कानून इसकी अनुमति नहीं देता है, यह निर्णय सुप्रीम कोर्ट ने दिया है। यानी कि अब बायजू पर एक बार फिर से लगभग ऐसा लगने लगा है कि इस कंपनी का नियंत्रण जो है वो श्री बायजू रविंद्रन के हाथ से निकल जाएगा और एक जो एक आपका ये जो दिवालियेपन की प्रक्रिया होती है वो इस पर अब लागू होगी। इस मामले में आगे जो भी होता है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ये जटिल इकोनॉमिक टॉपिक है और मैं आशा करता हूं ये सिंपल एग्जांपल्स के माध्यम से आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए तो अभी के लिए इतना ही। जाते जाते आपको एक बार फिर से बता दूं कि भैया एनसीईआरटी पढ़ने में तकलीफ हो रही है, समझ में नहीं आ रही, कोई टेंशन नहीं है। पांच किताबों की सीरीज है, बारह सौ रुपए की ले सकते हो, AJLIVE कोड लगा के सारी एनसीईआरटी इन पांच किताबों से हो जाएगी, कुछ भी और किसी चीज को हाथ नहीं लगाना। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि पूरे UPSC के लिए कौन सी किताबें खरीदनी है तो कोई जरूरत नहीं कुछ भी किताब खरीदने की, हमारा 18 किताबों का सेट आता है, AJLIVE कोड लगाओगे तो चार हजार दो सौ निन्यानवे रुपए का मिल जाएगा। आज ही इससे जुड़ जाइए और अपनी तैयारी को सही आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।